आज हम प्रोग्राम में कुछ बात करेंगे महंगाई के उपर अब आम महंगाई से काफी तंग हमें दिखाई दे रही है और हम देख रहे हैं दिन बादिन महंगाई की शरह में बढ़ती ही चली जा रही है बिलाखर वजीर आजम इमरान खान ने महंगाई का इतराफ कर लिया देर आए दुरस्ताए सुबसे लेकर शाम तक और रात गए तक मीडिया पर महंगाई के हवाले से बहस होती हुई दिखाई दे रही होती है बतकिसमती से हुकमरान समझते हैं कि तक्रीरे करने से जूटे वादे करने से अवाम मुतमईन हो जाएंगे ऐसा ना हुआ है और ना ही कभी आएंदा हो सकता है बेशक इमरान खान साहब ने अहकामाद जारी कर दिया है लेकिन इस पर अमल दरामत मुश्किल है असल में हुकमत को चाहिए कि अगर वो सस्ती अशिया गरीबों को देना चाहती है तो उसके लिए हर महाले में जो है वो सस्ती दुकाने उटे हैं गली महाले की तो उसपे वो हर चीज़ दस्टयाब होनी चाहिए जो आवाम को चाहिए होती है जरूरती अशिया जो होती है उसकी गमते उसकी प्राइस हो कम कर देना है सबसे अहाम बात ये भी है कि एक जो आम आदमी होता है उसकी जो तनखा है नॉर्मल जो आदमी होता है उसकी 16,000 से तनखा बढ़ा कर 30,000 तक कमस कम जो है वो कर देनी चाहिए ताके लोगों को इस तरहां से रिलीव फराहम किया जा सके और कुछ बात कर लेते हैं मतलब कर्जों बेरूनी कर्जे के हवाले से भी हम आपको यहां पर बताएं कि बेरूनी कर्जे 106 बिलियन डॉलर हैं अंदरूनी 21,000 बिलियन रुपे हैं और इस तरह जो हम देख रहे हैं इतने जादा कर्जे मजीद बढ़ते चले जा रहे हैं इस क्या स्थेटेजी बनानी चाहिए है तो हम जानें कि हमारे बहु हमारे साथ मौझूध हैं हमारे गैस काशिफ आया काशिफ भूष रहत्ष क्या है । क्या कहें इसके उपर किस तरह आवाम को रिलीफ परश्राम कियाज्व सकता है बिसमिल्लार्मान रर्रहीम, फिर्स फॉल कौकप, वंस अगें आपका शुक्रिया आपका शुक्रिया एंवाइटिंग मी तो डिसकस अच इंपॉर्टेंट मेरा, यह प्रॉल्म डेफिनिटली महंगाई कर जो हमारी कौम के ओपर यह जो गुजर रही है, यह पहाड जिसे कह स जाता है, फिर उसको डियागनोस किया जाता है, फिर उसके लिए दवाई यह जो भी होती है, फिर वो प्रिस्क्राइब की जाती है, तो सबसे पहले हम यह देख लें कि आज अगर आप इस जगह पहुंचें तो पहुंचें क्यों है, तो इवन दो अक्सर लोग यह बात करत सबसे पहले हैं, क्या आप उस करजे के साथ रहती रहेंगी क्योंकि उन्होंने आपका क्रेडिट कार्ड यूज किया था, आप नहीं रहती रहेंगी, आपकी कोशिश ही होगी कि जल से जल मैं इसको पे आफ करूँ और रियल लाफ, कर्जे वाली लाफ में, कर्जे वाली ल तॉट खड़े लिग्ट खाँने होगा, कर्जेमरे खाँने होगा, क्या नहीं रहेंट तॉट हैं, कि अविए ट्राइन वाहली लाफ माही का टॉट है कि अएपसे बज़ाएं लाफ आपकाँाएंग सब्स्वाएं ग्राइख में रजाइंगाएं लाउट इस एपक्श र लेकिन कब तक अवाम आज भी बर्दाश्ट कर रही है इससे पहले जो हुकुमते आई अवाम तब भी बर्दाश्ट करी थी हमेशा अवाम जो है महंगाई की वज़े से काफी नराज रहती है क्योंकि जब एलेक्शन होते हैं वोट मांगने के लिए जगा जगा केमपेंज चालरी होती है कि यार हाँ आप हमें वोर्द दें हम आके आपको ये रिलीफ पराम करेंगे ये वादे करते हैं अवाम से वादे करते हैं अवाम बिचारी हमारी मासूम है कहती है चलो किसी को तो नेकी आए कोई तो अवाम के लिए सोचेगा लेकिन यही होता है अगर हम अपने आपको भी ऐजा अवाम कंसिडरे करें तो आप इस वक्त अवरॉल सिच्वेशन हमारी भी अच्छी नहीं है लेकिन अगर आप देखें के या तो हम अपना इंडिविजुल बैनेफिट सोचें और लॉंग टरम के अंदर नुकसान मुल्क का सोचें तो हम कहेंगे कि टेंपररिली आम गुड लेकिन अगर मैं टेंपररी अपना नुकसान देख रहा हूं ऐसा अवाम लेकिन मैं देख रहा हूं कि मुल्क जो है वो सस्टेनिबल ग्रोथ के अपर जाएगा टाइम लगेगा और बेतरी आ जाएगी तो इसको एक्सेप्ट कर मैं आपको तक्रीबान बीस साल पुरानी बात बताऊंगा इस वेरी वेरी ओर्ड बट सम्बडी टोड मी कोई फॉर्णर था दूसरे मुलका एक जापानी था उसने मुझे यह बात बोली कहता है तुमारे मुलका सबसे बड़े दो प्रॉब्लम्स है मैंने बोला वो क्या प अई। कि डिल्ड साथ आप एक जितने भी प्रॉजिक्स उट स्टार्ट किया है तो आपके जितने रिसॉर्स्स जाया हो जाता है तूसरा प्रॉब्लम आपके साहिए है कि आप लोगों कि के ट्रॉपर टेक्स क्लेक्शन सिस्टम है अवां तो पिचारी देरे हैं लेकिन अ ठीग सही जगा है काशिव, अपना बिजनेस विए, अब इसकी आपना एक पुछू उक्षून है, मतलग बहुत ऐसे लोग हैं जो के पाकिस्तान के फंची नहीं करना चाहते हैं, क्या वज़ाएं हमारी मेशियत में बहतरी नहीं हैँ? क्या लगता है एक as a businessman point of view आपका क्या है क्या है क्यों नहीं लोग इन्वेस्ट करते है नहीं आसी बात नहीं है पाकिस्तान के लोग इन्वेस्टमेंट्स भी लेकर आ रहे हैं और मेरी अपनी एक्जेम्पल है मैं दूसरा मुझ छोड़ के पाकिसान आया कि पाकिसान जहां प वहाँ पे system बहुत ज्यादा organized है लेकिन जितने organized system है अगर आप वहाँ के taxation system को पढ़ें आप अमेरिका के उठा के देख लें आप आप Australia, New Zealand, UK कहीं चले जाएं अगर आप tax देखेंगी तो 40-50% तक tax जा रहा है किसी कुछ countries के लिए 60% तक जा रहा है आपको बिलकुल भी ये अगर हम अपने taxation को सही कर लेंगे तो हम उस तरफ बढ़ना शुरू हो जाएंगे जब proper tax collection system होगा और यही टेक्स जो है वो properly लगना शुरू हो जाएगा और यह जब लगना शुरू हो जाएगा आपका infrastructure होगा, आपकी basic facilities होंगी तो आप देखेंगे कि अवाम का level खुद ब देखेंगे तो हो जाएगा रूल्स होते हैं वहां की आवाम फॉलो करती है, और यहां में आपको क्या difference लगता है क्या हमारी अवाम की कोताहिया हैं इसमया हैं हम हम ह्कुमत को ही blame नहीं कर सकते हैं नहीं रूल्स आते हैं बनाए जाते हैं और कुछ हमारी मत contour है कि इसमया के यह आपने बिल्कुल 100% से बात कि है कि इस टूवे ट्राफिक अगर आप सर्फ गर्मेंट के ओपर ही जो है वो अंगली उठाते रहेंगे कि गर्मेंट यह नहीं करेंगे कि अवाम को खुद भी अपने शोहूर को बलंद करना पड़ेगा जैसे हमारी अवाम यहां से दो होने राइन रखेंगा नहीं वहां कि दो कर्मेट को समझ्झेल को आपने इसलग वहां की लूजगर हैं वहां को समझcraft के खीमट को समैच। थमकर यह कोई अपनाद चरिक में बहुतायकिय का इंसर एकिट्श कर वाम पर शौरान पर केमराइन के निश्य का मौनिट्रिंग क पूरा ट्राफिक टॉक हो जाता है और हमें भी परिशानी होती है तो मतलब हम बाहर इस तरह की सिच्वेशन नहीं देखते हैं आप तो रहें आपको तो जादा पता होगा इस हवाले से जी यह देखें कौकब वहां पर भी प्रोटोकॉल्स हो होते हैं इस लेवल के नहीं होते लेकिन जरूर होते हैं पाकिस्तान में भी प्रोटोकॉल्स बहुत ज्यादा कम हो गए इसकी एविडिन्स मैं खुद भी देखते रहूं पहले अनफॉर्शनेटली कुछ साल पहले ती और आ फैसल पेन होने से पहले थकर्वान में 30 मिनिटस लोने मुझे वेट कर आगा सारी गज़ी रुक गए थी अर ठीज मिनिटस लोने से प्राउड में होने से प्रावलम मुझे यह एवा कि रस्ता और थर्शन में मेरी फ्लाइट में पार पहुछा था मैंने उसे बूछ ट्रैफिक चलता रहता है यह चीजे बहतर हो रही है अवाम को शौर मिलेगा ऐसा ऐसा थाए क्यों वो लोग हमारे जो दूसरे मुलकों में जाकर रहते हैं वो जब पाकिस्तान आते हैं तो अपने अपको ज्यादा बहतर है उनको हर चीज बुरी क्यों लगने शुरू होती है हमारी अवाम को एक्सपोशर ही नहीं मिला 50% पॉपिलेशन से ज्यादा तो हम लोग बिलोव पॉवर्टी लाइन रह रही है अवाम यह पे गाव में बिचारा बाइक उठाता है पिर रहोता है कच्छे रोडों के उपर यहां शेहर आ जाता है रोजगार के लिए यहां पर पाकिसान का नहीं है यहां यहां में लिए यहां पाकिसान को अवह रही है आपकी सग्वा महीने इस गवर्मेंट के पॉजटिव चेंज़ेग आप अब भाइन अब बहुत सारे महास पर शाद नहीं लड़िए अच्छाए है आपको क्या लगते है वजिए असर्दी आदा में आपके अमल उनका आया उन्हों की तूइट्स भी किया एगा है। देर आई दूरुसाइब बिलकल देर तो नहीं आया है फुर्म बिगिनिक उनकी सौच यह एगा है कि तहरीक इनसाफ का जो नाम है इनसाफ का वर्ड इसल बड़ा इंपॉर्टन है हम अपने जिन लगे हैं हम लिखते हैं आपको हमसरी पर देखें में अपनी जिन्दगी जी ऑगर चीसी तो पढ़ाने लगा है बिखामिंद दूरोजों आपने लें जाहते हैं खान के जो decepस का मतलब एगी लगा कि इससी दधना का बात कर दो आपकर भी है आपके जाने नेट पर सर्च करें, खान साब का एहसास प्रोग्राम सेंट करें सिंपल प्रोग्राम है वह किस सरफ ले जाना चाहते हैं इसक्ते Jetzt कौम को पहले समझें तो हम भाले भाइे डैक्रखे हो सबुए वे हम बात करते हैं लेकर भी पर जाना बहुत ज़रूई झाल पंड़त विजयराम पंड़त विजयराम आफ फेमसस्टॉलोजर औन साइकिक हीलर पाम बीडिंग फेस रीडिंग होरोस्कोब पंड़त विजयराम का कहना है इनके पास आपकी तमाम समस्याओं का हल यह काले जादू का तौशियराम आपका महभूब आपके खद्मों में आपकी मैरिज, जॉब, कारोबार, बिमारी और कोट को चेरी समेथ तमाम समस्याओं का हल। तमाम धर्मों के बहन भाईओं के मुश्किलाद दूर कर सकते हैं। All Religions Welcome! पंड़त विजेरांद से रापता कीजिए 647-391-2133 Address 5330 Yonge Street, North York, Toronto Welcome back नाजरीन! zdra parar के काशिफ्ट के जानने से फिफिद का लेखे श verf और से किली काशिव Kח्रम आथे प् Detroit जरने से कुछ भाते जान लेते हैं, पिर जानने का रोने का जानने का बाट केशिवा झाला थे, Łukod के जान जाना गया कहाता है करें किकْ अधिस्टार्षी का बेश्टेट मेरा है कर दो जान लेते हैं इनगी जबानी कि हमें बता इसे क्या है? और क्शीष कि अधिए, जु जरूब झाले है आप झाले स्टेशना का वेजिए करें के है क्षा था मियझका क्या संग माधनना है धिय्क और लेके फिर आपको गरीब की तरफ ये पैसा डिवर्ट करना पड़ेगा। खान साब ने जो होमलेस लोगों उनके लिए क्या काम शुरू किया है? पनागाह बनाना शुरू कर दें जगा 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 है अजगे हिजब कर पनागा जगा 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 जगए खाने जगा जगे ये वोगोřी फिर बात्या है जगाना कैजए है कि अध बनागा है खाने सॉकिए उनकितो इसने मिचाब हो च clem हैकाny मुझा छाओने धर मुझामी होऊदेगे तो इसीज़ को इज़गे है तो बड़ी तो उन्हों नहीं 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 नह इंडिस्ट्री ज़रूर लगने चाहिए एंडिस्ट्री पे चाहिए लेकिन उस रेजिडेंशल एरिया में क्योंकि नहीं लग सकती तो वह जगा चलें ठीक है आम अवाम के रहने के लिए वह जो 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 रोडो पिस होते गए लिए उन्हें इनके लिए बनाए जिसको पनाह काह का नाम उन्हें ने दिया है तो इस किसम के काम कर रहे हैं रोजगार के लिए डेकिए स्टेप डिफरेंट ले रहे हैं एक तो यह कि वह गरीब आवाम जो कि बिचारे पौवर्टी लांओं से नीचे रोडपिस हो रहे हैं होमलेस हैं इनके लिए पनाह गाए आगे इसक करता हूं देखिए गरीब अवाम के लिए आप महंगाई की बात करें अभी इस मंडे की बात है लास्ट मंडे यानि एक मिरखल की बात है खान साब नहीं बात बड़ी क्लियरली बोली अपनी कैबिनेट में बैठ के कि ही हैस टू फाइट जो हम महंगाई की बात करें उन्होंने यूटिलिटी स्टोर्स की बढ़ाने की बात की कि पचास हजार यूटिलिटी स्टोर्स पाकिसान वाइट बनेंगे अब उन यूटिलिटी स्टोर्स के उपर जो प्राइस लेस्ट होगी वो गर्मेंट के हिसाब स होगी आम जो हमारी एजनसीज हैं जो के प्राइस कंट्रोल करती हैं वो अपनी जिम्हेदारी नहीं करी उन्होंने उसका भी एक्सेप्ट किया वो तो फिर आपको पता है हमें क्या बोलू ऑन स्क्रीन बहता लेते हैं कमिशन उनका बंदावा होता है कि भाई तुम इतने उसम रे टाइम हैं लिस्ट दी गई है अब सबजी वाला जो है बीस रुपे बढ़ा के दे रहा है अवाम को जार से बाते हैं उनको जरूरत है वो तो खरीदेगी आवाम रहतो नहीं सकती ना बिना उसके तो अब वो जो चेक करने वाले आते हैं वो उनसे भी पैसे वसूल करते है किते हैं हाँ चलो ठीक है अपना गुजर भुजर तो चौडी रहा है ना इस तरह से तो यह चीज़े भी हमने बहुत देखी है तो वही आपकी बात आ जाती है कि इस पे इंप्लिमेंट करना होगा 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 इस तरह से देखें कौकाव अगें मैं यह बात काऊंगा कि यह सारे इशुज हमारी हमारी सोसाइटी में डीपली रूटेड हैं आप एक साथ सारे महाज नहीं लड़ सकते हैं जो चीज़े आपकी लॉंग टरम में जाके बेनिफिट देंगी आपको वन बाई वन लेके चलना है लोगों का मिज़ाज नहीं है अवाम का मिज़ाज नह चीज़ों को चेंज करने के लिए तैयार नहीं है जहनी तोर पर अबी भी भी बहुत सारी चीज़े हो रही हैं और अगर आप इस चीज़ की बात करती हैं कि दूसरे मुलकों में क्या वहां पे रेट्स नहीं पढ़ते वेजिटेबल मैं आपको एग्जेंपल देता हूँ वेस्टेंड वरिल्ल के अंदर जहां सरदीयां ज्यादा पढ़ती हैं आप टिमाटर या जितनी भी सरदियों की सबजीशने हैं आप तो सब महंगी हो जाती हैं वहां पर महंका भिक राहता है वहां दो यह घाल होता है रमजान आते नहीं निर्ग पहले ही बढ़ता है आश तो आप ही बता सकते हैं देखें वह एक अलग चीज है Christmas आती है, डिसकाउंट्स लगना शुरू हो जाते हैं ओफर्स लगना शुरू हो जाती है हमारे रमजान आता है प्राइस अप होना शुरू हो जाती है क्योंकि करते हैं यह सीजन ही कमाई कैं यह गलत है यह सोच गलत है जो चीज गलत है हम सब एकसेप्ट करते हैं हम सब को उसके अगेंस फाइट करनी है इन लोगों के खिलाए यह लोग माफिया लोग होते हैं यह जो काम करते हैं यह आम अवाम नहीं है हमारे आतों जैसे सीजन आता है नॉर्मल डेज आता है उतने का नहीं मिलेगा लोगों ने अपना माइंड इसना से सैट किया है कि हमें कमाना किस तरह है अपने सीजन से किस तरह हमें इस तपादह उठाना है लेके जब हम फिर वहीं कहाँगा है कि तुम यह सई कर रहे हुँ है और गलत कर रहे हैं जब हम उस कॉन्शियंस को दबाते रहते हैं तो और और फिर हमें सए होगलत की पहचान नहीं रहती ही तो हमने हर्ची को जिस्टिफाइर किया वह होता है तो यह प्रावलम्स हमारे हम हो जोते हैं देखें मैं जो आपको हम उसको दूसरा रंग देना शुरू हो जाते हैं हम कहते हैं देखो हकूमत ने काम कर दिया तो यहां पर कुछ इसकिसम की चीजें तो जिसको हमें देखना पड़ेगा समझना पड़ेगा के चीजें इतनी वो नहीं होती है हमारे हाँ हाइप बहुत क्रियेट कर दे जाता है और मीडिया माशालला उसमें बड़ा एहम रोल प्ले करता है मीडिया तो सच दिखाता है ना मीडिया तो अमाम की आवाज देना कासिफ मीडिया की ही वज़जह से तो इतनी अवेरनेस आई है लोगों के अंदर वर्ना लोगों को इतना पता नहीं था अब घर गर लोगों तक ब्रेकिंग सपाँ जाती है कि आज पेट्रॉल इतना हो गया तो थामाटर इतने रुपे किलो गया वर्ननर नॉर्मली शायद मैं सबजी नहीं खरीटी तो मुझे भी नहीं पता होगा कि थामाटर कितने रुपे किलो चल रहे है तो एक तरह से मीडिया का अच्छा अपरजी करना तो आम सी बात है क्या लगताया ऊपको क्योंकि नॉर्मली अगर हम इन चीजों से हटके बात करें तो अगर ट्रैफिक के रूल्स जेतों लोग वह भी फॉल्लू नहीं करते हैं और अगर डिगर कही एधारों में रूल्स है तो लोग वह भी नहीं करते हैं त तो इसके खिलाए प्रफिद करना चाहिए? देखें, स्टेप बाइ स्टेप पहले आपने गलत को गलत कहना शुरू किया है इसमें हम सब को अपना रोल प्ले करना है यह खाली गर्मेंट का रोल नहीं है, हर इक का रोल है, मीडिया का रोल है, हमार रोल है आप लेवल पे स्कूलों में, कॉलेज़ में, टीचर्स का इन सब के अपने अपने रोल्स हैं, अगर हम लोग अपने अपने रोल्स प्ले करते चले जाएंगे तो हम अवाम के शौर को पहले बुलंद करेंगे तो आप़े का लगए लगड है, कि आपको के अपने लूज परियूगे कछु पोश्य हमे लावशान है अपने जाएंगे बिया को चाहिए, जहां तक मिया इन नपने इसमेरी के लिए ये पेमरा के रूल में लिखा हो होता है कि आपको कुछ परसेंटेज डेली बेसिस के आपको प्लिक नोट सर्विसस जो उनके मेसेज़े होते हैं आपको प्लिक ये मेसेज़े आप देना शूरू करें और मैं देखता हूं कुछ चैनल वाकरी कर रहे हैं और बहुत अच्छा कर रहे हैं वो बताते हैं कि अपके लिए जान लेवा था है है लोगों ने अब पहले के मुखाबले में हेलमेट पहना शुक्त है अब देख रही है मुझे बड़ी खुशी होती है पहले हम सोच नहीं हम देखते हैं जगा जबरदस्ती वह लगाए वे थे कि हाँ अपने हेलमेट खरीदने हैं चलान हो रहे थे लोग इस डर से अपनी से मैंने माइनसेट नहीं है मैंने जो देख है बिलकुल ऐसे है लोग बहुत सारी जरूरी चीज़ों को जरूरी समझते नहीं है यह लेकिन कभी कभी आपको कोई चीज़ इंपलिमेंट करने के लिए थोड़ी सखती करनी पड़ती है क्योंकि यह कानून भी बनाया है सजा और जजा का जहाँ आप जजा अल्ला की तरफ से तो पर सजा भी अल्ला की तरफ से इसी तरह जो आप दूसरे मुलकों की एक्जैम्पल दे रही है वहाँ पे हैवी फाइन्स भी होते हैं वहाँ पे आप कोई गलत काम करते हैं तो आपको फाइन किया जाते हैं पैनलाइस के जा अगर आगर आप आप ऐसे जूस पीके बॉक्स भी फेक देते तो उस पे भी मेरे खाल में फाइन होता है और यहां तो हम देखते हैं गुटका पान चालियों के पूरी जगह जगह होती है मतब दिवार पे कलर होता है तो यहां वाल चॉकिंग की जा रही होती है मज़ों से तो मतब अजीब तरह का निजाम है क्या लगता है इसके ख़लाप भी कुछ होना चाहिए जुर्माना भारी भरकम आइद करना चाहिए नहीं करना चाहिए लिए जुर्माने मैंने आपको बत पैसे नहीं है तो किसी तरह तो इस अवाल को भी करना होगा तो कुछ अरसे के बाद आप देखेंगे एक दो लोग अपने पर मिट्टी के तेल पेट्रॉल डाल कि आग लगा लेंगे आप और मजीद जालिम हो जाएंगे वह तो अभी भी के सामने आते हम देख रहोते हैं म मैनेज करेगा आपको नहीं लगता कि ऐसे लोगों की जो है वो तन्खाएं हुकूमत को चाहिए बढ़ाएं क्योंकि हम देखते हैं कि हुकूमत खैर चलो मतब गौर्मेंट थारे जो हैं वो तो तन्खाएं बढ़ा देते लेकिन प्राइविट सेक्टर्स जो हैं उसमें ज आपको चाहिए हुकूमत को कि लोगों की तन्खाव बढ़े बहले जादा नहीं बढ़े हजार रुपे बढ़े दो हजार रुपे बढ़े डिपेंड ऑन उनके वर्क से रिलेटिड क्या लगता आपको अब बिलकुस सही कह रही हैं देखिए यह रूल्स होते हैं अगर तन्खा वही रहती है अब तन्खा भी साल में चलो एक दफ़ा बढ़े तो अवाम फिर भी थोड़ा बहुत मैनेज कर सकती है कि यार अगर हमारी तन्खा साल में एक दफ़ा बढ़ती है चलो महिंगाई बढ़ती है इसे कोई फरक नहीं पड़ता जादा पिलकुल यह जिस के चलना पड़ा है पड़ता है आप यह भी देखते हैं कि तन्खाएं तो आपकी बहुत बढ़ गए आपका बिजनस किस प्रपोर्शन से बढ़ रहा है हमारी नहीं बढ़ रही है काशिव इस पे भी बात करेंगे लेकिन यह आप देख लेता है नाजरीन पंडत विजेराम अ पंड़त विजयराम का कहना है इनके पास आपकी तमाम समस्याओं का हल है काले जादु का तोड़ आपका महभूब आपके कदमों में आपकी मैरिज, जॉब, कारोबार, बिमारी और कोट को चेरी समेथ तमाम समस्याओं का हल तमाम धर्मों के बहन भाईयों के मुश्किलाद दूर कर सकते हैं All Religions Welcome पंड़त विजयराम से राप्ता कीजिए 647-391-2133 647-391-2133 Address 5330 Yonge Street, North York, Toronto वेलकम बैग नाजवरीन, बेख जाने से पहले हम काशिफ का तजिया आप तक पहुंचा रहे थे हैं महिए क्यापाले से आप कुछ बात कर लेते हैं काशिफ आप इतने सारे बिजनस को कैसे मैनेज करते हैं और सबसे अच्छी बात क्या आप इनसानियत की खिदमत करें, एक NGO चला आप इसके बारे में क्या बताएंगे देखें कौकाब हर इनसान का कोई जिन्दगी का परपस होता है So first of all we have to find the real purpose of your life Allah ताला ने आपको भी किसी चीज़ से नावाजा है, मुझको किसी चीज़ से, हर इनसान को कोई ने कोई तोफ़ा दिया है हमारी कोशिश ही होती है अपने से related कि जो Allah ने हमें तोफ़ा दिया है, हम उस तोफ़े का best इस्तमाल क्या कर सकते हैं तो मुझे ये चीज़ें लोगों को देनी चाहिए, बहुत सारे लोग हैं जो अंडर प्रिविलेज़ड हैं और खुसान हमारे अपने मुल्क में आप देखें हम 50% से स्यादा बिलोव पौवर्टी लाइन लोग रहते हैं यहां पर मुश्किल हालात में तो उनके लिए अगर मैं और आप नहीं सोचेंगे जिनको अल्ला ताला ने कुछ दिया है तो कौन लोग सोचेंगे इसी सोच और फिकर के साथ मैंने और मेरे एक दोस्त हैं बंगश साब बंगश साब जो हैं इनका तालोग है पाराचनार से हमारी मुलखा तो इन्हों ने मुझे बताया अपना काफी टफ टाइम वहां पर गुजारा रिसेंट्ली आपने पाराचनार का भी विजिट किया इ बिजनस के साथ साथ सोचल वर्ग भी कर रहे हैं तो हम दोनों ने मिलके फिर वहां पर एक औरगनाईजेशन बनाई जिसका नाम रखा ट्री ओफ हुमानिटी फॉर आल इसके अंदर जिसको शॉर्ट फॉर्म अगर लें तो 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 इसके अंदर हमारी खौईश यह थी कि ज इतने लोग हैं जिनकी मदद की जा सकती हैं हमने वहां पर एक औरगनाईजेशन बना ली रिजिस्टर कर ली न्यूजरेंड के अंदर और पाकिस्तान में भी हमको रिजिस्ट्रेशन के तकरिबर तीन साल हो गए हैं जो एसी सीपे में पढ़ी भी आज तक जो उमीद यह कि एक दो दिन एक दो हफ़ते में हो जाएगी तो लेकिन हमारा काम चारी है अल्ला के शुकर है हम लोग काम कर रहे हैं इसी सलसले में अभी हम लोग इसलामाबाद गये वहां पे हमारी मुलाखात हुई पाकिस्तान इंटरनेशनल हिमन राइट्स के जो प्रेजिडेंट हैं उ वहां पे हालात अभी भी बहुत अच्छे नहीं हैं तो मेरा हम से यही डिसकेशन हुआ कि क्योंकि जोहिप का तालुक वहीं से और मैं चाहता हूं कि हम दोनों इस प्रोग्राम को लेकर वहां पर जाएं क्योंकि यह प्रोग्राम बड़ा एहम है जो लोग गरीब लोग उन जी यह मैं है तो दिन तक मुसल्सल वहां जब रहा हूं था दो रातें दो दिन कोई बजली आई रही तो इतनी शड़ी थी वहां पर जाता है कि कभी कभी माने सेविंटीन डिग्री तक भी जाता है तो वहां के लोग कैसे सर्वाइब करते हैं उन लोगों का सिलसला यह था कि यह तो इतना खतरना कि और लोग उसी के सरांड में सो रहे होते हैं मैं खुद भी सोया उन रातों के अंदर लेकिन मेरे जहन में यह बात रही कि यह आम अवाम तो फिर इन लोगों को बचारों को तो ना यहां गैस मिल रही है ना बिजली मिल रही है ना प्रॉपर पानी मिल रहा है, खाने के लिए कुछ नहीं है, तो दिर आफ लॉट्स अफ तिंग्स जो वहाँ पर की जा सकती हैं, और उसके लिए अब हम लोग बाकाइदा तरीके से, अगर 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 यह काम हो जाए, तो एहसास प्रोग्राम को हम वहाँ पर लाँच करना चाहरे हैं, हम उसके उसके हमें फार्दा किया होगा, हम बच्चों की एजुकेशन से लेके, और उनके मेडिकल से रिलेटेट, फिर हम आई साथ तरह कुछ एंजियो से बात करें के, हमें सोलर पैनल्स लगाने वहाँ पर फिर मैंने कुछ स्टडी किया जाके कुछ बॉक्से हैं, इलेक्रिक वो सेल्फ सफिशिंट एक घर बन सकता है उससे, तो वो अगर वहाँ पर लगा दिया जाए तो उनके कुछ पंके चलेंगे, एक बिजली का बंदू बस हो जाएगा और वो भी सूलर से चलता है, काशिव आम देखते हैं कि हमारे मुल्क में बहुत सारी एंजियो जो हैं वो फेक बन के वो डिनेशन ले रहे होते हैं, इस किसम के काम अगर आप करेंगे तो सबसे पहले दो आप अगर शुआख को जवाब देऊंगे, तो आप कोई भी फिकर करें, कोई भी काम करें, तो अपनी सोच को बिलकुल ख्लियर रखें, तेकि हज़रत अलियलसलाम की सेंग है वो कहते हैं अपनी सोच पे काम करो क्योंकि जो इनसान सोचता है वो उसके अलफाज बनते हैं जो उसका अमल बनता है और जो उसका अमल बनता है वो उसकी आधात हो जाती है और जब हम इस दुनिया से जाते हैं तो हम अपनी आदाद लेके जारे होते हैं हम पक्के हो चुके हैं तो इसी वज़े से हमको चाहिये अपनी सोच को सही करें उस पे काम करें अगर हमारी सोच सही होगी एक हमारे अमल और खुझ सही होना शुरू हो जाएगा हमारी सौच के अंदर ही अगर शुरू से करप्शन होगी कि मैंने ये करना है लेकिन पीछे इतना कमाना है मैंने इसके साथ ये करना है अपना मुदा रखे उसमें करेंगे तो फिर तो उसमें मुझे नहीं लगता है कि कोई आपको सैटिसफेक्शन मिल सती है या कामियाभी मिल सती है फिर आपने परपस नहीं समझा भागा है लास्ट में बस प्रग्राम का वगत थोड़ा रह गया है पहली चीज़ तो अवाम के लिए ये जरूरी है ये हमारा इमान है दूसी तरफ नाउमीद नाओ क्योंकि नाउमीदी कुफर है उमीद रखें चीज़ें बेतर होंगी अभी टाइम बहुत कम हुआ है खान साब ने अनाउंस किया है 50,000 यूटिलिटी स्टोर्स बनाने के लिए और काम्याब जवान प्रोग्राम को इससे लिंक किया है शुरू में 15-100 यूटिलिटी स्टोर्स बनाने के लिए हर एक को 5 लाक रुपए का फंड्स भी दे रहे हैं कि काम करें रोजगार भी होगा इससे चीजें भी नीचे आएंगे आप जाके यूटिलिटी स्टोर्स से खरी देंगे अगर एक अदारा काम प्रॉपर नहीं कर रहा है कम से कम ये अदारा तो आपको कुछ दे सकेगा बिलकुल बिलकुल काशिव आपने बहुत अच्छी बात की काशिव की इसी अच्छी बात के साथ प्रॉग्राइम जो अपने एक फताम को पहुंचा अपनी होस कौका फारू की कोचा सतीजे अल्दाने के बाद